घुटना, कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्द, डॉक्टर ऑर्थो आपको देता है दर्द से पूरी आजादी, एक भरपूर जिंदगी।
नमस्ते, मेरा नाम Prateeksha है और आप देख रहे हैं The Lallantop का इंटरनेशनल न्यूज बुलेटिन Duniyadari. अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर का ब्रुकलिन फेडरल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, इस कोर्ट में मंगलवार को जज निकोलस गैराउफिस एक बहुत ही बड़े मामले में सजा पर सुनवाई कर रहे थे। कोर्ट में एक तरफ साठ साल का मुजरिम बैठा था, नाम Keith Raniere, दूसरी तरफ गवाह थे। गवाहों में दर्जन भर पीड़ित लड़कियां, इसमें एक उनतीस साल की लड़की भी थी, नाम इंडिया। अमेरिका की मशहूर टीवी एक्ट्रेस कैथरीन ऑक्सनबर्ग की बेटी है इंडिया। इंडिया जज को बता रही थी कि Keith Raniere उसे भूखी रखता था ताकि उसका फिगर ऐसा हो जाए कि वो बारह साल की एक लड़की की तरह दिखे। इंडिया ने बताया कि उसकी जांघ पर कीथ ने अपने नाम के शुरुआती दो अक्षर का टैटू करवा दिया था। वो उसे न्यूड रखता था, उसके साथ रेप करता था। एक और पीड़ित कामिला ने बताया कि दो हज़ार पाँच में जब वो पंद्रह साल की थी तब से ही मुजरिम कीथ ने उसका रेप करना शुरू कर दिया था। कीथ उसका ब्रेन वॉश करता था। इस तरह के आरोप लगाने वाली और भी लड़कियां थीं और इनमें से ज्यादातर अमीर घरों की लड़कियां थीं। सुनवाई पूरी होने के बाद जज ने Keith Raniere को एक सौ बीस साल की कैद की सजा दी। साठ साल के आदमी को एक सौ बीस साल की सजा का मतलब है उसका जुर्म बहुत ही संगीन माना गया होगा। जिस आदमी को यह सजा दी गई है वो सिर्फ अमेरिका में नहीं, मेक्सिको और कनाडा में भी गुरु की तरह पूजा जाता था। बड़े बड़े फिल्म स्टार इसके आश्रम में जाते थे। हैरी पॉटर वाली हरमाइनी यानी emma watson तक Keith Raniere की भक्त बताई जाती हैं। वही गुरु आज एक बड़ा मुजरिम करार दिया गया है। पूरी कहानी समझने के लिए दो हज़ार सत्रह के साल में लौटते हैं। अगस्त का महीना, पच्चीस अगस्त को हरियाणा के पंचकुला की एक अदालत ने डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख राम रहीम को दो महिलाओं के रेप के मामले में दोषी पाया। जिस आदमी को हजारों अनुयायी भगवान की तरह मानते थे, उसका अपराधी साबित होना एक बड़ी घटना थी। इसके बाद खबरिया चैनलों पर रोज और खुलासे होते थे कि कैसे महिला भक्तों का रेप के लिए राम रहीम ने एक सीक्रेट गुफा बना रखी थी। भारत में यह मामला चल ही रहा था कि अमेरिका के प्रतिष्ठित अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में सत्रह अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को एक रिपोर्ट छपी। इस रिपोर्ट से अमेरिका समेत कई देशों में लोगों को वैसा ही आघात लगा जैसा राम रहीम के भक्तों को लगा था। रिपोर्ट में कनाडा की नामी अभिनेत्री सारा एडमंडसन के हवाले से एक बड़ा खुलासा छपा था। सारा NXIVM नाम के एक संगठन की सदस्य थी। NXIVM एक multi level marketing type company है जिसका दफ्तर न्यूयॉर्क के क्लिफ्टन पार्क में है। NXIVM की सदस्य बनने के बाद सारा एडमंडसन ने कनाडा में भी लोगों को इस संगठन से जोड़ा और फिर सारा के साथ वो हुआ जिसके बारे में उन्हें जरा भी अनुमान नहीं था। सारा को कहा गया कि उन्हें मानसिक रूप से सशक्त बनाया जाएगा, इसके लिए उन्हें एक सिस्टरहुड ग्रुप में शामिल होना होगा।
NXIVM कंपनी का एक बेहद सीक्रेट प्रोग्राम था। इसमें पांच पांच के समूह में महिलाओं के ग्रुप्स बनाए जाते थे, जिसका एक मास्टर होता था। ग्रुप में शामिल होने से पहले मास्टर को कुछ खास चीजें देनी पड़ती थी। क्या खास चीजें? जैसे नग्न तस्वीरें या शारीरिक संबंध के वीडियो। महिलाओं को भर्ती करने वाले मास्टर ये शर्त रखते थे कि अगर किसी महिला ने इस सीक्रेट प्रोग्राम के बारे में बाहर बताया तो उसकी न्यूड फोटोज पब्लिक कर दी जाएंगी। न्यूयॉर्क टाइम्स को कनाडाई अभिनेत्री सारा एडमंडसन ने बताया कि भर्ती लेने के बाद सबसे पहले महिलाओं को एक टैटू बनवाने के लिए कहा जाता था और इसके लिए सारे कपड़े उतार कर बिल्कुल नग्न कर एक मसाज टेबल पर लिटा दिया जाता था। ग्रुप की चार और महिलाओं को लेटी हुई महिला के हाथ पैर पकड़ने के लिए कहा जाता था और फिर ग्रुप का मास्टर शपथ दिलाता था और एक फीमेल डॉक्टर आकर जांघ के ऊपर दो इंच का टैटू बनाती थी। इस टैटू में दो अक्षर होते थे। कौन से दो अक्षर? NXIVM संगठन के मालिक के नाम के शुरुआती दो अक्षर। और NXIVM का मालिक कौन है? Keith Raniere. वही keith Raniere जिसे अब एक सौ बीस साल की जेल हुई है। अब सारा एंडरसन की कहानी को यही विराम देकर keith Raniere का किस्सा शुरू करते हैं। उन्नीस सौ नब्बे का दशक, अमेरिका के न्यूयॉर्क में कुछ लोगों ने मिलकर एक कंपनी शुरू की। नाम था कंज्यूमर्स बाईलाइन। ये कंपनी परचूनी का सामान डिस्काउंट पर ग्राहकों को बेचती थी, लेकिन जल्दी ही कंपनी के खिलाफ शिकायतों का अंबार लग गया। अमेरिका के कई राज्यों में जांच शुरू की गई और कंपनी को बंद करने का आदेश दिया गया। साथ ही चालीस हजार का जुर्माना भी लगाया गया। इस कंपनी के संस्थापकों में से एक नाम keith Raniere का भी था। कंपनी बंद होने से कीथ बेरोजगार हो गया। उसे एक नए धंधे की तलाश थी जिसमें बड़ा मुनाफा हो सके। इस बार उसके पास थोड़ी अलग तरह की तरकीब थी। उसने अपने बाल लंबे कर लिए और जीवन के फलसफे पर प्रवचन करने लगा। जल्दी ही उसने NXIVM नाम का एक संगठन बना लिया जिसका परिचय एक मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनी के तौर पर था, यानी एक पिरामिड स्टाइल की कंपनी जिसमें हर स्तर पर लोगों को और लोग जोड़ने का जिम्मा दिया जाता है और उसी के हिसाब से उनकी कमाई तय कर दी जाती है। और NXIVM कंपनी क्या करती थी? जीवन का असली दर्शन बताने का काम। देसी भाषा में कहें तो ये बाबा का आश्रम था। इस कंपनी में NXIVM के संस्थापक keith Raniere के प्रवचन होते थे। वे लोगों को बताता था कि कैसे कमजोरियों से पार पाकर जीवन में सफलता हासिल करें। keith Raniere ने करोड़पतियों को अपने भक्त बनाने का लक्ष्य बनाया। भक्तों के लिए बाकायदा कोर्स चलाए जाते थे। उन्नीस सौ नब्बे के दशक से करीब सोलह हजार लोगों ने NXIVM के कोर्स में दाखिला लिया था। कोर्स के बारे में दावा था कि ये मनोवैज्ञानिक और भावनात्मक बंधनों को तोड़कर ज्यादा कामयाबी और खुश जिंदगी जीने का तरीका सिखाने के लिए है। इसके अलावा एग्जीक्यूटिव सक्सेस प्रोग्राम्स भी चलाए जाते थे।
कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने एक बार इस कोर्स में दाखिला ले लिया तो फिर वो keith Raniere के पक्के भक्त बन गए। उन्होंने अपना करियर, नौकरी, घर परिवार सब कुछ छोड़ दिया और कीथ के आश्रम में ही रहने लगे। ऐसे लोगों में कई लड़कियां थीं। अब यहां तक तो किसी कानून का उल्लंघन नहीं होता, लेकिन कीथ का घिनौना खेल इसके बाद शुरू होता था। जो लड़कियां उसकी भक्त थी उनका ब्रेन वॉश करके वो सेक्स के लिए राजी कर लेता था। इन लड़कियों के आरोपों के मुताबिक वो उन्हें नग्न रखता था। जो उसकी फेवरेट लड़कियां थी उन्हें कभी भी सेक्स के लिए बुला लिया करता था और वो उन लड़कियों का फिगर अपने मन के मुताबिक चाहता था। उसके लिए डाइटिंग के नाम उन्होंने उन्हें कई कई दिन तक भूखा रखता था। और इस पूरी प्रोसेस को लेकर कीथ ने अपने लोगों को इस तरह से ब्रेन वॉश किया था कि सबको लगता था कि ये चरण भावनाओं पर काबू करने के लिए ज़रूरी है। उसने एक सेक्स कल्ट बना लिया था जिसमें इस तरह के कई काम होते थे जो कानून की भाषा में यौन शोषण कहलाएंगे। और उसके बाद उसने सिस्टरहुड का प्रोग्राम शुरू किया जिसमें सीक्रेट तरीके से लड़कियों की ब्रांडिंग की जाती थी, यानी हर लड़की की जांघ पर अपने नाम का टैटू बनवा देता था। उन लड़कियों को स्लेव यानी गुलाम कहा जाता था। कीथ के इस तंत्र की हल्की फुल्की शिकायतें दो हज़ार बारह में भी आईं, लेकिन तब दब गई। पर आखिरकार पाप का घड़ा भरकर फूटना ही था। कुछ साल पहले सारा एडमंड जैसी कई लड़कियों ने keith Raniere के खिलाफ शिकायत की और केस चला और उनकी शिकायतों की जांच के बाद ही मंगलवार को कीथ को sex trafficking समेत कई अपराधों का दोषी पाया गया है। एक सौ बीस साल की सजा के साथ तेरह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है, यानी कि आगे की पूरी जिंदगी अब वो जेल में गुजारेगा। कीथ की कहानी से एक बात तो साबित होती है कि बाबा के झांसों में आने वाले सिर्फ भारतीय ही नहीं हैं, अमेरिका के सो कॉल्ड शिक्षित समाज में भी ऐसे कारोबार चलते हैं। ये था हमारा बड़ी खबर सेगमेंट। अब बढ़ते हैं सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी अमेरिका से है। फिलाडेल्फिया में एक अश्वेत युवक की हत्या के बाद शुरू हुआ प्रोटेस्ट हिंसक हो गया। प्रदर्शनकारियों ने पुलिस पर पत्थरबाजी की और कई दुकानों को लूट लिया। पुलिस ने लोगों से अपने घरों के अंदर रहने की अपील की है। वॉल्टर वॉलेस जूनियर को छब्बीस अक्टूबर को पुलिस ने गोली मार दी थी। वो अपने हाथ में चाकू लेकर घर से निकल रहा था। घर वालों का कहना है कि वॉलेस जूनियर बाइपोलर डिसऑर्डर से पीड़ित है। पुलिस की शूटिंग का वीडियो बाहर आने के बाद फिलाडेल्फिया में लोग सड़कों पर उतर आए। इससे पहले मई में मिनियापोलिस में जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या के बाद पूरे अमेरिका में प्रदर्शन हुए थे। दूसरी सुर्खी हांगकांग से है। अमेरिकी दूतावास में शरण लेने की तैयारी कर रहे सोशल एक्टिविस्ट टोनी चुंग को अरेस्ट कर लिया गया है। सत्ताईस अक्टूबर को पुलिस ने दो अन्य कार्यकर्ताओं को भी गिरफ्तार किया है। उनके ऊपर सोशल मीडिया पर अलगाववादी कमेंट्स करने का आरोप है। ये लोग स्टूडेंट लोकलिज्म नामक ग्रुप चलाते थे। ये ग्रुप हांगकांग को चीन से आजाद करने की मांग कर रहा था।
हालांकि ग्रुप का कहना है कि उन्होंने जुलाई के बाद से हांगकांग में काम करना बंद कर दिया था। अगर आरोप साबित हुए तो अरेस्ट हुए लोगों को तीन से दस साल तक के कैद की सजा हो सकती है। आज की तीसरी सुर्खी कतर से है। दोहा एयरपोर्ट पर महिलाओं को प्लेन से उतारकर जबरदस्ती मेडिकल जांच कराने के मामले ने तूल पकड़ लिया है। एयरपोर्ट पर कचरे के डिब्बे में एक नवजात बच्ची मिली थी। इसके बाद अधिकारियों ने सिडनी जा रहे एक प्लेन को रोक लिया। महिलाओं को अस्पताल ले जाया गया और जांच की गई कि उन्होंने हाल ही में किसी बच्चे को जन्म तो नहीं दिया है। ये घटना दो अक्टूबर की है, लेकिन पिछले हफ्ते ऑस्ट्रेलिया के एक न्यूज़ चैनल पर पहली बार चली। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने इस पर कड़ी आपत्ति जताई। कतर की सरकार ने इस घटना के लिए माफी मांगी है और सख्त जांच के आदेश दिए हैं। ये थी आज की सुर्खियां। अब बारी है तारीख सेक्शन की। आज है अट्ठाईस अक्टूबर। इस दिन एक मशहूर मूर्ति को राष्ट्र के नाम समर्पित किया गया था। ये एक देश का दूसरे देश को तोहफा था, जो बाद में स्वतंत्रता और उदारता का प्रतीक बन गया। ये अपनी तरह का अनोखा उपहार था, जिसमें मूर्ति बनाने का खर्च एक देश ने उठाया, जबकि उसे अपने यहाँ स्थापित करने का खर्च दूसरे देश ने। ये कहानी है स्टैचू ऑफ लिबर्टी की। अठारह सौ पैंसठ का साल था। फ्रांस में लॉ के एक प्रोफेसर हुए एडवर्ड रेने लबाउले। उन्होंने एक विजन पेश किया अमेरिकन सिविल वॉर में संघ की जीत और प्रथा के खात्मे को सलामी देने के लिए। लेबाउले ने कहा कि फ्रांस और अमेरिका के लोगों को मिलकर इस आज़ादी का स्मारक तैयार करना चाहिए। इस ख्याल को धरातल पर उतारने का जिम्मा उठाया मशहूर मूर्तिकार फ्रेडरिक बार्थोल्डी ने। इस काम में उन्हें साथ मिला एफिल टावर का डिजाइन बनाने वाले अलेक्जेंडर गुस्ताव एफिल का। एफिल ने इसका डिजाइन तैयार किया। जब मूर्ति के लिए पैसे जुटाने की बात आई, फ्रांस की आम जनता ने दिल खोलकर दान दिया। एक तरफ फ्रांस में मूर्ति बन रही थी, दूसरी तरफ अमेरिका में सतह बनाने की तैयारी चल रही थी ताकि उसे स्थापित किया जा सके। जगह चुन ली गई थी, लेकिन ऐन मौके पर फंड्स की कमी पड़ गई। तब सामने आए जोसेफ पुलित्जर। उन्हीं के नाम पर पत्रकारिता के क्षेत्र में पुलित्जर अवार्ड्स भी दिए जाते हैं। पुलित्जर ने अपने अखबार के जरिए लोगों से अपील की। अपील काम आई। लगभग एक लाख बीस हजार लोगों ने दान दिया। अधिकतर लोगों ने एक डॉलर से कम की रकम दी थी, लेकिन फिर भी काम चल निकला। अठारह सौ पिचासी में मूर्ति बनकर तैयार हो गई। अब इसे अमेरिका पहुंचाने की देर थी। इसके लिए जहाज तैयार किया गया। दो सौ पच्चीस टन की मूर्ति को अलग अलग टुकड़ों में पैक करके फ्रांस से रवाना किया गया। अगले चार महीने तक मजदूरों ने इन टुकड़ों को जोड़ा। असेंबल करने के बाद मूर्ति की ऊंचाई तीन सौ पाँच फीट हो चुकी थी। अट्ठाईस अक्टूबर अठारह सौ छियासी को राष्ट्रपति ग्रोवर क्लीवलैंड ने न्यूयॉर्क में स्टैचू ऑफ लिबर्टी को देश को समर्पित कर दिया। जिस आइलैंड पर स्टैचू ऑफ लिबर्टी को स्थापित किया गया, उसका नाम बदलकर लिबर्टी आइलैंड कर दिया गया। तब से स्टैचू ऑफ लिबर्टी ने अमेरिका आने वाले प्रवासियों का दिल खोलकर स्वागत किया है। ये था आज का Duniyadari शो। अब चलते चलते विश्व कविता। आज विश्व कविता में आपको सुनाते हैं पोलिश कवि तदेउश रूजोविच की कविता। उन्नीस सौ अठारह में पोलैंड को मिली आज़ादी के बाद कवियों की पहली पीढ़ी में रूजेविच शामिल थे। दूसरे विश्व युद्ध में जब नाज़ी जर्मनी और सोवियत संघ की सेनाएं आमने सामने थीं, तब पोलैंड की पोलिश अंडरग्राउंड होम आर्मी के लिए भी उन्होंने अपनी सेवाएं दी। कविताओं के अलावा रूजेविच नाटक भी लिखते थे, जिनका अंग्रेजी में अनुवाद भी हुआ। पोलिश अवांगार्द आंदोलन के बारे में जिक्र होने पर आज भी रूजेविच का नाम बड़े अदब से लिया जाता है। आइए सुनते हैं उनकी कविता मुझे दिखते हैं पागल दीवाने, जिसका हिंदी अनुवाद किया है कवि असद जैदी ने।
मुझे नज़र आते हैं पागल दीवाने जो पानी पर चले थे, आखिरी लम्हे तक अपनी आस्था के भरोसे, और समुद्र में डूब गए थे। वे अब तक झकझोरते हैं मेरी डगमग करती नाव को। निष्ठुरता से जीते हुए मैं परे धकेलता हूँ उन अकड़ चुके हाथों को। मैं उन्हें परे धकेलता हूँ साल दर साल।
कसर रह गई हमारी कोशिशों में, कसक रह गई कि देश जितना बेहतर, जितना महान हो सकता था, हो नहीं पाया। और एक कसम रह गई कि देश का जो कर्ज है उसे थोड़ा बहुत तो उतारना है। भावुकता का लबादा ओढ़ कर बोलता तो यूं बोलता, लेकिन बात सीधी है तो सच्चे ढंग से आप तक कही जानी है। लल्लन टॉप लेकर आया है एक नया प्लेटफॉर्म, तेरा तुझको अर्पण। ये प्लेटफॉर्म उन सब भारतवासियों के लिए है जो भारत से दूर किसी दूसरे देश की जमीन पर हैं, कभी पढ़ाई के लिए, कभी नौकरी के लिए। ये उन सब भारतवंशियों के लिए भी है जिनकी पहचान का हिस्सा ये महान देश है, लेकिन कुछ कसर और कसक है। तो आइए कसम खाएं कि देश को बेहतर बनाएं। हमें आपसे चाहिए आपके हिस्से का ज्ञान, जो आप लल्लन टॉप के जरिए अपने देशवासियों के साथ साझा करें। ये मस्ती के पल भी हो सकते हैं जब आप कहीं घूमने जाएं और आपको लगे कि सिर्फ मेरे यार दोस्त और परिवार वाले ही क्यों, पूरा देश जाने इन नायाब चीज़ों के बारे में। ये पॉलिसी से जुड़ा, ज्ञान से जुड़ा कोई मसला हो सकता है। तो आइए और लल्लन टॉप की इस नई पेशकश तेरा तुझको अर्पण का हिस्सा बनिए।